Welcome to new lesson. कल के लेसन में मैंने आपसे बात की थी about KPIs for search campaigns, right? हमने बात की थी कि जब भी आप सर्च कैंपेन्स रन कर रहे हो या अपने लिए या फॉर योर क्लाइंट्स, तो आपको क्या नंबर्स हैं जिन पे फोकस करना चाहिए, ठीक है जी। इन दिस लेसन मैं आपसे बात करूंगा कि क्या केपीआईज हैं जिन पे आपको फोकस करना चाहिए जब आप कैंपेन्स रन कर रहे हो, चाहे वो हो video campaigns, say you are running a campaign for uh, on YouTube, right? अगर आप YouTube campaigns रन कर रहे हो या आप डिस्प्ले uh, कैंपेन्स रन कर रहे हो या आप रन कर रहे हो शॉपिंग कैंपेन्स, ठीक है जी। तो जब आप ये तीनों कैंपेन्स रन कर रहे हो या आपका जो मार्केटिंग गोल है वो इन तीनों से अलाइंड हो, तब आपको क्या केपीआईज हैं जिन पे फोकस करना चाहिए, ठीक है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले बात करते हैं यूट्यूब की, ठीक है जी, कि जब आप यूट्यूब पे कैंपेन्स रन कर रहे हो तो क्या क्या नंबर्स हैं जिन पे आपको फोकस करना चाहिए, राइट। सो लेट्स स्टार्ट। देखो, जब भी आप यूट्यूब कैंपे, कैंपेन रन कर रहे हो तो यहां पे नंबर्स जो हैं वो दो तीन चीजों पे, मतलब क्या नंबर्स देखने हैं ये दो तीन चीजों पे डिपेंड करता है। नंबर वन, से आपका गोल है ज्यादा से ज्यादा व्यूज, आप चाहते हो कि ज्यादा से ज्यादा लोग आपकी वीडियो देखें, तो यू नो ऑनेस्टली यहां पे बस दो नंबर मैटर करते हैं, दैट्स इट, और सारे नंबर इररेलेवेंट हैं। वो कौन से दो नंबर हैं जो मैटर करते हैं बताओ? सोचो आप पांच दस सेकंड सोचो कि क्या हो सकता है। आई एम श्योर एक नंबर आपके दिमाग में होगा कि हर व्यू का कितना पैसा लग रहा है। सोचा था आपने? आई एम श्योर आपने बिल्कुल सोचा होगा। तो पहला नंबर है जो मैटर करता है वो है कॉस्ट पर व्यू। और लॉजिकल भी है ना कि आपका गोल क्या है, ज्यादा से ज्यादा व्यू। तो भैया कॉस्ट पर व्यू कितना आ रहा है? क्या बीस पैसे आ रहा है, चालीस पैसे आ रहा है, साठ पैसे आ रहा है, एक रुपए आ रहा है, कितना आ रहा है? तो पहली चीज जो आपको देखनी है वो है कॉस्ट पर व्यू, ठीक है। ये कब देखनी है? जब आपका गोल क्या हो, जब आपका गोल हो ज्यादा से ज्यादा व्यूज, ठीक है, कॉस्ट पर व्यू। देन दूसरी चीज जो देखनी है आपको, बस ये दो चीजें देखनी है मेरे दोस्त, कुछ नहीं देखना बाकी। दूसरा क्या देखना है बताओ? कितने लोगों ने कितनी परसेंट वीडियो देखी? क्या ज्यादातर लोग बस पच्चीस परसेंट वीडियो देख रहे हैं? क्या ज्यादातर लोग बस पचास परसेंट वीडियो देख रहे हैं? कितनी वीडियो देख रहे हैं? पता चले मैक्सिमम लोग तो भैया पच्चीस परसेंट देख के निकल जाते हैं, हंड्रेड परसेंट तो कोई देख ही नहीं रहा, पचास परसेंट तो कोई देख ही नहीं रहा, तो फिर फायदा क्या है?
हमारी अथॉरिटी कब बिल्ड हो सकती है? जब ज्यादा से ज्यादा लोग ज्यादा से ज्यादा वीडियो देखें। ठीक है जी, तो आपको क्या मेजर करना है कि कितने लोग कितनी परसेंटेज वीडियो देख रहे हैं। बस ये दो नंबर हैं, इसके अलावा कोई नंबर आपको नहीं देखना, बिल्कुल भी नहीं देखना। ठीक है, बस दो नंबर। अब बात करते हैं कि गोल आपका व्यू नहीं है, गोल आपका है ज्यादा से ज्यादा लीड या है ज्यादा से ज्यादा सेल। अब क्या देखोगे? अरे बड़ा आसान है, जो सर्च में देखते थे क्या देखते थे? सबसे पहले देखेंगे सीटीआर, कितनी क्लिक आ रही है जी। सीटीआर वीडियो के केस में क्या होगा, कितने लोग वीडियो देख रहे हैं या कितने लोगों के पास इंप्रेशन गई और कितने बटन पे क्लिक कर रहे हैं। जो वीडियो के नीचे कॉल टू एक्शन आता है ना, बटन आता है जिसमें लिखता है join now, learn more, save now, जो भी है उसको कितने लोग क्लिक कर रहे हैं, सो दैट इज सीटीआर। तो पहली चीज देखनी है कितना सीटीआर है। दूसरी चीज देखनी है सीपीसी क्या है, कि भैया कॉस्ट पर क्लिक क्या आ रहा है, कितना आ रहा है कॉस्ट पर क्लिक। तीसरी चीज देखनी है कॉस्ट पर लीड क्या है, कि भैया कॉस्ट पर लीड कितना है, एक लीड कितने की पड़ रही है। ठीक है, तीसरी चीज वो देखनी है। चौथी चीज क्या देखोगे, कन्वर्जन रेट, कि भैया जो लैंडिंग पेज है जहां पे ट्रैफिक भेज रहे हो उस लैंडिंग पेज का कन्वर्जन रेट क्या है, क्या कन्वर्जन रेट अच्छा है, क्या कन्वर्जन रेट खराब है, क्या कन्वर्जन रेट दो परसेंट है, क्या कन्वर्जन रेट दस परसेंट है। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, there is always a room for improvement, है ना। अब देखो विराट कोहली कितने बड़े प्लेयर हैं, कितने रन बनाते हैं, बट इज विराट कोहली, क्या क्या विराट कोहली के अंदर स्कोप है इंप्रूवमेंट का? आप कहोगे हाँ जी बिल्कुल है, वो जो कवर ड्राइव मारते हैं वो सही नहीं मारते, वो ये जो मारते हैं वो सही नहीं मारते, अभी तो बहुत कुछ इंप्रूव कर सकते हैं। सिमिलरली कितना भी कन्वर्जन रेट हो, हमेशा स्कोप है इंप्रूवमेंट का। दो परसेंट है तो दो से तीन का स्कोप है, तीन है तो तीन से चार का स्कोप है, चार है तो चार से पांच का स्कोप है, बीस है तो बीस से बाईस का स्कोप है। There is always a scope, है ना। तो हमेशा आपको फोकस करना है कि कैसे आप कन्वर्जन रेट को इंप्रूव कर सको। ठीक है, ये तो बात हो गई यूट्यूब की। अगेन मान लो आप लीड नहीं है, सेल है, देन क्या करोगे? अगेन सेम चीज है, सीपीसी देखोगे, कॉस्ट पर लीड की जगह क्या देखोगे, यहां देखोगे कॉस्ट पर सेल कितना है, बिल्कुल आसान। ठीक है, अगली चीज है डिस्प्ले। डिस्प्ले मतलब जो बैनर दिखते हैं लोगों को, है ना। तो डिस्प्ले के केस में क्या देखोगे, डिस्प्ले के केस में देखोगे सीपीएम।
ठीक है, कि हजार लोगों को एड दिखाने के कितने पैसे लग रहे हैं भैया। पहली चीज ये देखोगे सीपीएम, है ना, हजार लोगों को एड दिखाने के कितने पैसे लग रहे हैं। देन अगेन बाकी सारी नॉर्मल चीजें देखोगे, सीटीआर, क्लिक थ्रू रेट कितना है, है ना, देन आप देखोगे सीपीसी कितना है, है ना, अगर गोल है लीड जनरेट करना तो देन देखोगे सीपीएल कितना है, ठीक है, ऑलमोस्ट सारी सेम चीजें ही देखोगे, ठीक है। देन देखोगे कन्वर्जन रेट कितना है, तो ये सारी चीजें देखोगे, नॉर्मल जो बाकी जगह देख रहे थे कुछ उससे अलग नहीं देखोगे, है ना, नॉर्मल जो था वही देखोगे। और अगर आप कर रहे हो रन शॉपिंग, बताओ आप खुद ही बता दोगे कि भैया क्या देखोगे, अगेन सेम चीज ही तो देखोगे यार, सीटीआर देखोगे, सीपीसी देखोगे, है ना, cost per add to cart भी देखोगे कि एक प्रोडक्ट ऐड टू कार्ट करने का खर्चा कितना आ रहा है। देन आप देखोगे कॉस्ट पर सेल, देन आप देखोगे कन्वर्जन रेट। इसके अलावा एक और चीज देखोगे, क्या देखोगे, अगेन कीवर्ड वाइज परफॉर्मेंस देखोगे कि किस कीवर्ड से कितना अच्छा रिजल्ट आ रहा है, किस कीवर्ड से खराब रिजल्ट आ रहा है। इसके अलावा एक और चीज देखोगे, वो चीज क्या है, कौन सा प्रोडक्ट अच्छा बिक रहा है और कौन सा प्रोडक्ट अच्छा नहीं बिक रहा। ठीक है जी, जो प्रोडक्ट अच्छा बिक रहा है उसको और ज्यादा प्रमोट करेंगे, जो प्रोडक्ट उतना अच्छा नहीं बिक रहा, जिसका कन्वर्जन रेट खराब है, जिसका सीपीसी ज्यादा है, उस पे हम फोकस नहीं करेंगे, है ना। अब देखो बहुत लोग इस पे कहते क्या है कि यार ये क्या बात हुई, जो प्रोडक्ट अच्छा काम नहीं कर रहा उस पे तो और मेहनत करनी चाहिए। नहीं करनी चाहिए। याद है आपको नोकिया के साथ क्या हुआ, कोई नहीं खरीद रहा था उसका विंडोज फोन, करता रहा नोकिया मेहनत, करता रहा नोकिया मेहनत, है ना। तो हमें करना क्या, हमें देखना है कि मार्केट को क्या चाहिए और जो मार्केट को चाहिए वो मार्केट को दे दो, ज्यादा अपना मत्था मारने की जरूरत है नहीं। ठीक है जी, तो ये सारी चीजें आप शॉपिंग कैंपेन में भी देखोगे, राइट। अब इसको एग्जैक्टली जो Google Ads का अकाउंट है वहां पे रिपोर्ट कैसे प्रिपेयर करनी है, वहां ये नंबर देखने कैसे हैं, ये मैं आपको समझाऊंगा कल के लेसन में। ठीक है, so thank you so much for watching this lesson.